तीके साथ अगले कॉलर से हम बातचीत करते हैं, बिहार से अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ गये हैं, राकिश जी ने हमें कॉल किया है, जी बताएं, क्या समस्या है आपके साथ? उम्र कितनी है आपकी? 30-31 साल की उम्र है पेट की समस्या है इनने ब्लड भी आता है पांचे साल जाने की तकलीफ की दर्द की समस्या बहुत होती पांच साल तुमें तो आदमी मायूस हो जाता है बुढ़ा हो जाता है और एक नुस्ता मैं आपको बता रहा हूँ आप लिख लें देखिए एक चीज आती है लाजवन्ती, सब जानते हैं बड़ी मशूर चीज है, लिख लिख लिए लाजवन्ती के बीज आते हैं बहुत बारिक बारिक, अगर इसे पानी में डालो तो पानी जम जाता है समझ दीजे आप कैसी चीज है लाजवन्ती के बीज लाजवन्ती कहते हैं इसे लाजवन्ती और एक चीज आती है रसवन्ती ये एक गम टाइप की चीज है लाजवन्ती रस्वंती, कत्था कत्था ही जो पनवाडी पान पे लगाता है, ये सूखावा कत्था मिलता है सो सो गिराम सब ले लाज्वंती, रस्वंती कत्था और गौन मौरिंगा सफेद लिखना है आप, लाल वाला मतले ना, गौन मौरिंगा सफेद दाता है, इस उसोगिराम लेकर पाउडर बना लें और इसकी गोलियां बना लें, चना या मटर के बराबर या उससे कुछ बड़ी, और एक सुबा एक शाम खाया करें, पानी से, बगार चर्बी के दूस से, या जूस से भी ले सकते हैं अगर आप रही सादमी हैं, और ये विमारी का ठीक होना मुमकिन है, और दर्शक हमारे साथ कोटा राजस्तान से जुड़ गए हैं, आईए उनसे बातचीत कर लेते हैं, हमारे साथ हैं गौतम जी, गौतम जी क्या सवाल करना चाहते हैं आप, मुझे तो ये जेतून सिर्का का पता करना था मेरम, जी, क्या पत ही के मुलकों पैदा होता है, और उसको एक प्रोसेस के तहर सिर्का बना रहते हैं, जैसे यहां गन्ने का, अंगूर का, सेप का सिर्का बनाते हैं, ऐसे ये एक फल है, जिसका सिर्का बनाते हैं, लेकिन ये पेट की खराबी के लिए, पेट के इंफेक्शन के लिए, आतों क डाइबेटीज के लिए इस्तेमाल करते हैं दिन में एक या दो बार ले सकते हैं पानी से पानी में मिलाकर बहुत तेज होता है तो दो तीन चमच एक गिलास पानी में डाल कर अगर इस्तेमाल किया जा तो डाइबेटीज भी इस्तेर रहती है और कॉलिस्टॉल का दुश्मन ह और प्लेट प्रेशर को ठीक करता है हार्ट ब्लॉकिज इसकी वज़े से हमें बाइपास सर्जरी ऑप्रेशन कराना पड़ता है अगर पांच से महीने ले लिये जाए तो इससे निजात मिल सकती है इसके साथ एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ी हुई है रामा जी ने हमें कॉल किया है मुरादाबाद से उनसे बातचीत करते हैं रामा जी बताएं क्या सवाल करना चाहती है आप मैं हकीम जी से पूछना है कि मुझे डॉक्टर ने गठिया बताई है जी और मेरे तो है पैरों में हाथों में की उंगलियों में सूजन आ जाती है जी और दॉक्टर ने जे कहिए जे गठिया है ये हमेशा के लिए रहेगी ठीक नहीं होगी उम्र कितनी है रामा जी आपकी मेरे 64 है और ये जो समस्या जी और दूसरा ये है ये मुझे थोड़ा बिलाट पेशर भी रहता है ठायरेट ही है अच्छा ये जो जोडों का बता रहें गठिया ये कब से है आपके साथ परिशानी में इसको आठ महीने हो गया है कैस्टिंग में अनों ने आप गठिया बता तो बहुत ताजी ताजी गठिया है मतलब एक साल भी नहीं हुआ है जो अगर प्रोग्राम देगती हैं तो पाँच-पाँच दजदस साल पराने लोग भी अच्छे हो जाते हैं अगर वो अच्छी तरह इलाज करें देखिए गठिया जो है वो खटिया पर पहुंचा देत है अदमी को ऐसे गाउं की मिसाल है तो इसका इलाज है लेकिन पांच-छे महीने आप करेंगे तब इलाज है और थायराट का भी इलाज है वो भी ठीक हो सकता है एक एक करके कर लें जो आप बहतर समझें एक निसका बताता हूं वो आप खुद बनाएं देखिए अलसी ले लीजे पांस-छेसो ग्राम और उसको पाउडर बना लीजे हलकासा भून के अलसी और एक चमच अलसी रोज सुबा और शाम खाया करें और सो दो सो ग्राम आप ले लीजे गौंद सिया एक गौंद आता है जिसे गौंद सिया या काला गौंद कहते हैं यह अलक से पाउडर बना के रख लीजे जब भी यह अलसी खाएं तो इसमें एक या दो चुटकी गौंद सिया मिला लें बड़ा कड़वा होता है बहुत ही कड़वा इंतहाई कड़वा होता है बड़ा साथ अच्छा नहीं होता उसका लेकिन फाइदे में मैंने ऐसी अपनी जिन्दगी में के कोई दवारी देखी जो गठिया को भी आप से दूर कर देता है यह गठिया का इलाज है समझते हैं आप अलसी पीस के अलग रखें हलका सा फून के एक चम्मच लें उसमें एक या दो चुटकी गौंसिया मिला के दिन में दो बार खा सकते हैं खाने के पश्चात बगए चर अजर अली साहब बताए क्या सवाल करना चाहते हैं मैं मुझे बबाशीर है और बबाशीर जो है वो है उसकी बादी वाली मेरे नीचे उन्हें लेटरिंग करते हैं गुदा जा थोड़ा भार में अलीन निकलिया दिया है जी आउन्दस लेने के बाद से चाहता है कि यह कोई युनानी दवा इनके लिए या जिस तरह की परिशानी है बहुत ही परिशानी वाली परिशानी है बिमारी है यह दवा भी है और घरे नुसके भी है यह ठीक हो सकता है बस आप इतना खयार लगए कि खाना जितना आपको लगता है उससे आदा खाना खाया करें और जो भी खाना खाएं वो हजब जो आप आसानी से कर सकते हैं वो खाएं ठीके और दवा के नाम पर कैफसूल P केर P for पटना कैफसूल P केर सुबह शाम खाने के बाद या पहले भी ले सकते हैं पानी के साथ लें और एक घरेले नसका है वो मैं आपको बतायता हूँ मेथी पांच सो ग्राम मेथी का दाना और इसको पाउडर बना लें ज्यादा बारीक ना करें तोड़ा मोटा मोटा सा रहा है जह सूजी होती है ऐसा तो बहुत अच्छा मेथी दाना को पाउडर बनाए और एक रसायन आता है जैतून का रसायन जैतून का नमक भी कहते हैं इसे आसान लेंग्वेज में और इंग्लिश में इसको कहते हैं ऐस्टेक जैतून ये देखने में नमक होता है लेकिन खाने में नमकी नहीं होता है ये सौ ग्राम या जेड़ सौ ग्राम इसे मिला कर पाउडर बनाएं और आ ताकि आपकी बीमारी हमेशा के लिए आपसे रुकसत हो जाए और इस वक्त एक और कॉलर है मीना जी ने हमें कॉल किया है राजधानी दिल्ली से मीना जी क्या सवाल करना चाहती हैं आप नमस्कार जी आदार मीना जी कैसी है हाँ ठीक है मेरी मदर है 55 यर्ट की तो उनकी एक कमर से गोती नस चाती जो पैर तर जाती है बहुत दर्द करती है उनके जी ठीक है और दूसरा सवाल उनके यह है कि उनको बीदी जी दिकत है और उनको फिर में बाद वो गिर गेके चोट लगी थी तो डॉक्टर नोटाया है उनके सिर में खुन जम गया है तो किस टेम वो ब्योश्व हो जाती है जी ओमर कितनी है उनके 65 65 जी एक तांग की बड़ी प्रॉलम है उनको एक तांग कमर से होती ही नीचे पैर तक बहुत दुखती है कापी इलाज कराया पर कहीं कोई अब दुखती है और श्री में जिर्ग इंठेक वारी तो खुन जमा हुआ है तो वह भी हो जाती है कि थोड़े बार उनको पानी में डालते हैं एक डूली डालते हैं तो वह नौन बोली तो अब टीक से सुनिए बड़ा अच्छा लगा आप अपनी मां की इत्ती फिकर कर र बड़ तो इसे साइटिका कहते हैं हमारी कमर की डिस्स में वह रग ढब जाती है जो खून सप्लाई करने के लिए टांगों की तरफ जाती है मोटी नर्व होती है इतनी मोटी मेरी उंगली की बराबर तो वह ढब जाती है तो इसके लिए एक तो घर में वैस्टे हorta aleet होना जो अपनी जरूरत वो उस पर पूरी करें नहीं है तो लगवा लिजे तो बहुत जरूरी है ये उनके लिए दूसरा कैपसुल टी केर टी फोर टाइगर आप उन्हें दिया करें सुबा शाम और अगर जल्दी भी फायदा हो जा किसी को एकी महीने फायदा हो जाता है तो वो तीन चार महीने इलाज करें ताके इस से निजात मिल सके ममी को आपकी और यह जो ब्लेट पेशर और यह खून का जमना यह चर्बी का जमना यह चर्बी का होना यह हार्ट ब्लॉकिश होना यह सब के लिए बहुत अच्छा एक नस्खा है जैतून का सिर्का जैतून का सिर्क जो है यह लिक्विट है और इसे तीन चम्मच रोजाना पानी में मिला कर आप उन्हें पिला दिया करिए आपकी सारी समस्यां का निदान मुम्किन है एक और दर्शक हमारे साथ जोड़ गई है फरीदाबाद से विद्या जी ने हमें कॉल किया है विद्या जी आप बताएं कि हांजी मेने दो बड़ी दवाई मगवाई है आपकी आ अर्क है जी जी मेरेको फर्क खो है पर है मåरेको हातोên पैरों परन elegy सी यह जाती है जी ठीक Istro बोलिये पूरी बात बोलिये हाँ जी पूरी द्वाई मैंने खा लिये फर्क है ठीक है अच्छा देखिए आगे द्वाई आगे लूँ या फर्क कितना है ये बता दीजे फर्क बहुत है 80 परसेंट तो है अच्छा देखिए तबाई और एक दो महीने खाईए आप और एक चुटकी जो खाने वाला सोडा है रोजाना एक चुटकी में इतना आए पानी में मिला कर आप पी लिया करिए तो कोई ऐलर्जी बगरा भी होगी तो उसका भी ठीक होना मुमकिन है आपको बहुत मुबारक बहुत जल्दी भगवान ने आपको फाइदा दिया और मुझे बहुत अच्छा रगा कि आपने हमें फीड़बेक दिया बहुत शुक्रिया आप से बात करके बहुत अच्छा रगा और सीमा रानी जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गई है कॉल किया है इन्होंने हर्याना से सीमा जी सवाल कर सकती है नमस्कार डॉक्टर साब आदा सीमा जी बताईए सर मैंने अपने हस्बन के बारे में पूछना है जी उनकी नोमर 56 साल है और उनको ना हार्ट की प्रोग्लम है उनकी ना हार्ट पंपिंग का कम काम करती है हार्ट कम काम करता है जी ब्लॉकिज तो नहीं बताए डॉक्टर ने अंजी हार्ट ब्लॉकिज तो नहीं बताए है कहीं चर्वी ब्लोक इज ने एक नस्प ब्लोक बताई थी, बाकि उनको ना तो स्टंड पढ़ सकता है, डोक्टर कहते है ना बाइपास सर्जरी हो सकती है ठीक है, देगे मैं तो कहता हूँ, सबसे कहता हूँ कि बाइपास सर्जरी मत कराईए, स्टंड की भी जरूरत नहीं है जब चर्बी हमारे दिल की रगों में भर जाती है तो स्टन डालते हैं या बाई पास सरजरी करते हैं एक ऐसा निसका जो इतना काम्याब है कि जिसने भी इस्तेमाल किया उसको फाइदा होता है मैं अपनी पूरी जिन्दगी में ऐसा अच्छा निसका शेयर करता जा रहा हूँ आपको भी फाइदा हो तो आप भी शेयर करते जाएए मेरे इतने वीवर्स से जब फाइदा होता है तो हजारों लोगों में शेयर करते हैं लीबू का रस एक लीटर निकालें अपने हाथ से बना के दें अपने पती को बहुत खुश होगा पती भी और भगवान भी एक लीटर लीटर लहसन का रस एक लीटर अद्रक का रस और एक लीटर जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का ही डालें उसमें इसको मिक्स कर दें ये पांच महीने की दवा है आपके पती की और इन पांच महीने में उनकी नर्व जो ब्लॉक है वो पहले महीने से खुलने लगेगी पांच महीने होते होते उनका रोग मुक्त होना मुम दूर कर देगे